नमस्कार, हेल्थ टिप्स चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड शेयर करें, क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसे वीडियोस, कुछ ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बेहद इंपॉर्टेंट और आपके लिए लाभदायक साबित होते हैं। तो चलिए दोस्तों, आइए आज की वीडियो में देखते हैं क्या है खास। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी जड़ी बूटी की जानकारी आपको देने वाली हूँ जो पथरी से पीड़ित लोग होते हैं, इसके लिए यह बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण जानकारी है। कहीं ना कहीं ऐसे लोग हमें मिल ही जाते हैं जो पथरी से पीड़ित होते हैं। तो दोस्तों, आज की औषधि का नाम है परन बीज है। संस्कृत नाम भी उसका परन बीज है। हिंदी में और पंजाबी में चकमे हयात। इस औषधि को ध्यान से देखें और पहचान लीजिए। यह लगभग सारे भारतवर्ष में पाई जाती है और सभी उद्यानों में यह लगाई भी जाती है। इसकी ऊंचाई लगभग एक से तीन फुट तक होती है। इसका मुख्य जो रंग होता है वह हरे रंग का होता है। जब यह बिल्कुल पक जाती है, यानी कि जब इसके ऊपर फूल आ जाते हैं, तो ये लाल रंग की हो जाती है और यह तीन से चार फुट ऊंचा लंबा हो जाता है। इसके पत्र मांसल और रसदार होते हैं और यह छोटे भी होते हैं और बहुत बड़े भी हो सकते हैं। इसके पत्र गोल किनारेदार और दंतरित होते हैं। इस वनस्पति की यह पहचान है और इस वनस्पति के बीज भी नहीं होते हैं। पत्ते नीचे गिरने से जमीन पर उसी में से इसकी एक टहनी निकल जाती है। जी हाँ दोस्तों, इस पौधे की जो डंडी है ये लंबी बढ़ती रहती है, उस पर ही पुष्प लगते हैं। ये लाल रंग के होते हैं। इसके गुण धर्म की यदि हम बात करें तो यह बस्ती शोधक है, त्रिलोक नाशक है, यह बवासीर और अनेक बीमारियों का नाश करता है। यह अस्मरी, शर्करा, मूत्रकुच, मूत्रघात की पीड़ा को शांत करता है। जी हाँ दोस्तों, यह है दवा जो है, जो औषधि है, वो पथरी को तोड़ने और मूत्रकुच को ठीक करने में ज्यादा सफल रहता है। कैसे भी पथरी हो, यह औषधि उसे तोड़ने में बहुत ही ज्यादा सक्षम होती है। जी हाँ दोस्तों, इसके पंचान का क्वाथ बनाकर दिन में दो बार पिलाना चाहिए। इसका 40 मिलीलीटर क्वाथ बनाकर 500 मिलीलीटर शिलाजीत मिलाएं और फिर इसका सेवन करें और उसमें थोड़ा शहद भी मिला लें और प्रातः सायं इसे पिलाने से इससे ठीक हो जाते हैं। इसके अलावा इसके दो से तीन पत्तों को लेकर चबाकर इसका रस पी लेना चाहिए। सुबह सुबह में खाएं तो यह पथरी रोग में बहुत ज्यादा लाभकारी होता है। इस प्रकार इसके पत्तों का 11 से 10 दिनों तक सेवन करते रहें तो किसी भी प्रकार की पथरी इससे मूत्र मार्ग से निकल जाती है। इस औषधि का क्वाथ बनाकर उसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर प्रातः सायं नित्य पिए तो किसी भी प्रकार का मूत्र रोग हो, मूत्र संबंधी कोई भी बीमारी हो तो वह ठीक हो जाती है। इसके अलावा मूत्रकोश में इसकी जड़ का क्वाथ बनाकर दिन में दो बार पिलाना बहुत ही लाभकारी होता है। इसके अलावा इसके पत्तों का रस निकालकर सुबह शाम भोजन के एक घंटा पहले पीने से मंदाग्नि इससे मिट जाती है। इसके अलावा किसी भी प्रकार के फोड़े, कीटदंश या चोट में इसके पत्रों को थोड़ा गर्म कर कर कूट लें।
और रोगग्रस्त भाग पर लगाते रहें तो इससे सूजन निश्चय मिट जाती है और वेदना शांत हो जाती है। इसके अलावा इसके पत्रों को थोड़ा सा गर्म कर लें और मसल कर घाव पर लगाएं तो घाव भी इससे शीघ्र ठीक हो जाता है और इसका निशान भी इससे मिट जाता है। इसके पत्रों का रस निकाल कर उसमें थोड़ा सा शहद मिलाएं और इससे दुगना घी मिलाकर दिन में तीन बार इसका सेवन करें तो रक्त अतिसार इससे मिट जाता है। इसके पत्रों को पीसकर सर पर इसका लेप करें तो शिरोवेदना इससे मिट जाती है। इसके अलावा इसके पत्तों के रस में थोड़ी मिश्री मिलाकर सुबह शाम इसे पीते रहें तो उदरशूल मिट जाता है। छोटे बच्चों के पेट के शूल भी इससे मिट जाते हैं। इसके पत्तों का रस निकालकर उसमें थोड़ी सी सौंठ मिलाकर पिएं तो पेट की पीड़ा इससे मिट जाती है। पथरी और मूत्र के रोग में इसके पंचान का क्वाथ बनाकर दिन में दो बार पिलाना चाहिए। तो इस जानकारी को अपने दोस्तों में शेयर करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। लौटेंगे एक नए वीडियो के साथ। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। मेरी इस वीडियो को लाइक आप अवश्य करें।